हेलो दोस्तों, welcome to our official YouTube channel Exam Concept पे। दोस्तों आज हम बहुत ही इम्पॉर्टेंट expressionist play पे बात करेंगे, The Hairy Ape. The Hairy Ape जिसका मतलब यह होता है बालों वाला बंदर, मतलब जिसके बाल बड़े-बड़े जिस बंदर को होते हैं उसे हैरी एप कहते हैं, मतलब बहुत घुंघराले बालों वाला एक बंदर को कहा जाता है हैरी एप। यह एक ऐसा प्ले है कि यह आपको विभिन्न यूनिवर्सिटियों के सिलेबसों में देखने को मिल जाएगा। इवन ग्रेड कुछ कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी इसको कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी इससे क्वेश्चन बनते हैं। यह प्ले जो 1922 में जब लिखा गया, 1922 में लिखा गया, तो उस समय एक इंडस्ट्रियलाइजेशन का जो माहौल चल रहा था उसको, उसको लेके यूजिन, Eugene O'Neill ने इसको लिखा। और Eugene O'Neill को मैं बता दूं, यह एक नोबेल प्राइज विनर राइटर हैं। इनको एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट नोट कर लीजिएगा, 1936 में इनको नोबेल प्राइज दिया गया था। ठीक, तो अगर इस The Hairy Ape की बात करें तो यह जैसा कि मैंने बताया कि यह एक expressionist play है और इसका एक सबटाइटल भी है। इसका सबटाइटल एक मो-, एक comedy of ancient and modern life, जो इसका सबटाइटल के नाम से अगर आ जाता है कि इसका सबटाइटल क्या है, तो यह बेसिकली एक, एक comedy of ancient and modern life ये है। और बेसिकली The Hairy Ape के ऊपर जो एक लिखा गया एक अपर क्लास, एरिस्टोक्रेटिक क्लास, एक और वर्किंग क्लास के बीच के क्या थिंकिंग होती है, क्या है, इसको भी दिखाया गया है कि इसमें कैसे ट्रेजिडीज को इसको पूरा रोल अदा करती है एरिस्टोक्रेट के बिहेवियर को, उसको हम देखेंगे। तो आइए देखते हैं, आज का प्ले को शुरू करते हैं। शुरू से अंत तक देखिएगा और हमें ज़रूर बताइएगा कि इस ये जो सीरीज आ रही है प्ले की, स्टोरीज़ की, इजी वे में हिंदी टेलिंग में कैसी आपको लग रही है। ठीक, ओके। अब इसके अगर करेक्टर की बात कर लें तो इसमें आपको जो इम्पोर्टेंट करेक्टर मिलेंगे, ज़्यादा करेक्टर नहीं, बहुत ही गिने चुने करेक्टर हैं जिसको मैं बेसिकली आपको बता दूंगा। Yank, Yank इसका हीरो है। ठीक, इस प्ले का हीरो Yank है जिसका नाम है रॉबर्ट, लिख लीजिएगा रॉबर्ट स्मिथ, इसका पूरा नाम है रॉबर्ट स्मिथ Yank. तो यानी पूरे प्ले में जब इसको पूरा प्ले लिखा गया तो उसमें Yank करके ही इसका डिस्कस है, लेकिन इसका पूरा नाम रॉबर्ट स्मिथ है। ठीक, इसको देख लेते हैं। अब देखिए रॉबर्ट स्मिथ इसका मेन कैरेक्टर है, पूरी स्टोरी इसी के इर्द गिर्द घूमती रहती है। और इसका जो लॉन्ग रहता है, लॉन्ग, लॉन्ग स्टोकर्स एंड पैडी, इसके जो मार्नर इसका शिप रहता है, जो शिप पे ये लोग काम करते हैं, उस शिप का जो ocean liner, ocean liner एक शिप पे काम करते हैं, ये उसके कलीग रहते हैं, उसके साथ उस शिप के इंजन रूम में भट्टी पे तीनों काम करते हैं। बेसिकली जो लॉन्ग होता है, यह लॉन्ग एक फायरमैन रहता है जो कोयले में मतलब भट्टी को फूंकता है और यह कहीं ना कहीं मार्क्स के विचारों से बहुत प्रभावित रहता है। और मार्क्स के विचारों से इतना प्रभावित रहता है कि और एक कहता भी है कि अगर यह शिप जो है, अगर घर है तो यह हेल से बुरी चीज़ नहीं है। If the ship is home is is hell, इसकी एक कोटेशन है इस प्ले में जो इम्पोर्टेंट है। जो अब उसके बाद इसमें पैडी जो है एक आयरिश रहता है, एक ये भी एक आयरिश ही बुढ़ा आयरिश मैन रहता है। यह सबसे बुद्धिमान, इस प्ले में सबसे बुद्धिमान किसी को अगर माना गया है तो पैडी है। पैडी को सबसे ज़्यादा बुद्धिमान माना गया है और यह अपने रिकॉल करता है पुराने दिनों को कि वह कैसे यहाँ पे रहता था और वह दूसरे शिप पे जब काम करता था तो वहाँ पे कितनी आज़ादी थी और यहाँ पे आ गया तो वहाँ इसको किस तरह गुलामों की तरह से ट्रीट किया जाता है। तो पैडी है एक तरह से, ठीक। और इस पूरे प्ले की जो नायिका है माइल्ड्रेड, माइल्ड्रेड डगलस, इसका पूरा नाम माइल्ड्रेड डगलस है, ठीक। यह बड़ी बड़े घर की बेटी रहती है, जो माइल्ड्रेड डगलस है यह बड़े घर की बेटी रहती है। जो इसके पिताजी रहते हैं एक स्टील कंपनी के ऑनर रहते हैं, ठीक, जिसका नाम रहता है नाजरेथ स्टील कंपनी के ऑनर रहते हैं, ठीक। और लेडीज़ और जेंटलमैन में, लेडीज़ और जो जेंटलमैन है दोनों लोगों को अपर क्लास को शो करते हैं, ये अपर क्लास को शो करते हैं। माइल्डेड और लेडीज़ और जेंटलमैन अपर क्लास को शो करते हैं। लेडीज़ में इसकी आंट का एक करेक्टर है जो काफ़ी एरिस्टोक्रेटिक वुमेन है, और जेंटलमैन भी अपर क्लास का ही वर्क है। जब वो स्ट्रीट में जाते हैं एवेन्यू फाइव स्ट्रीट में, तो वहाँ बस मिस हो जाती है, तो वो जेंटलमैन ही रहता है जो Yank को जेल भिजवाता है, ठीक। उसके बाद सेक्रेटरी रहते हैं, बेसिकली सेक्रेटरी, ये सेक्रेटरी जो है आई डब्ल्यू डब्ल्यू के सेक्रेटरी रहते हैं, इंटरनेशनल वर्कर वर्ल्ड के, ये जो वहाँ पे लास्ट में जा काम करना जाता है। यहाँ मैं पूरी कहानी में इसको डिस्कस करूँगा। उसके बाद एक इम्पोर्टेंट रोल है गोडिला का, इसको मैंने ब्लैक करके रखा हुआ क्योंकि गोडिला को Yank अपना भाई समझता है। जब ये जू में जाता है सीन एट में, बेसिकली इस प्ले में आठ सीन है, इसको मैं डिस्कस करूंगा। और वहाँ पे इसको गोरिल्ला को वहाँ पे बताता है कि मेरा भाई है, उसको कैसे खोल देता है, इन सब चीज़ों को देखेंगे। दो और इम्पोर्टेंट करेक्टर आपको यहाँ मिलेंगे, प्रिजनर और गार्ड। जब जेल में जाता है वहाँ प्रिजनर और गार्ड इसके साथ कैसे व्यवहार करते हैं, ये करते हैं। ओवरऑल ये आपका करेक्टर है, इस पर ध्यान देख लीजिएगा। और इसकी सीन की अगर बात करें तो इसमें टोटल आठ सीन है, इस प्ले में टोटल आठ सीन दी गई हैं। फर्स्ट और सेकंड सीन में character with their situation and are introduced, मतलब पहले सीन में करेक्टर को दिखाया जाता है, ocean liner शिप को दिखाया जाता है और सबको इंट्रोड्यूस किया जाता है कैसे कैसे होता है फर्स्ट एंड सेकेंड सीन में। अगर थर्ड सीन की बात करें तो थर्ड सीन में conflict between Yank and Mildred, मतलब Yank किसको शो कर रहा है, लेबर को शो कर रहा है, और माइल्ड्रेड किसको, सॉरी कैपिटल को शो कर रही है। तो इसमें कैसे क्लैश होता है, वो कैसे डर जाती है वो। फोर्थ सीन में Yank revolt against the system, और इसमें क्या करता है Yank, रिवोल्ट करता है चौथे सीन में। फिफ्थ सीन में Yank अरेस्ट, फिफ्थ सीन में Yank को अरेस्ट करके जेल भेज दिया जाता है। सिक्स सीन सबसे इंपॉर्टेंट सीन जहां उसके माइंड चेंज होता है, वो प्रिजन सीन होता है जहां वह बदला लेने की भावना को अपने मन में कहीं ना कहीं बनाता है। और सेवेंथ सीन में हम अगर बात करेंगे तो Yank and I W W rejection of Yank, कैसे Yank को जब वो नौकरी के लिए जाता है तो I W W में उसे कैसे किस प्रकार से रिजेक्ट कर दिया जाता है, वो सीन है। एट सीन में जब वो जू पे जाता है तो उसकी मौत कैसे हो जाती है, उसकी चीज़ों को यहाँ पे बताया गया है। तो आइए हम Hairy Ape की कहानी शुरू करते हैं। तो इसकी कहानी जो शुरू होती है, इसकी कहानी शुरू होती है ocean liner के इंजन रूम से। एक जहाज़ का इंजन रूम होता है, पहले के जहाज़ को स्टीम से चलाया जाता था और स्टीम से चलाने के लिए उसमें कोयला को बर्न किया जाता था। तो जो इसके करेक्टर थे, जो इसके करेक्टर Yank, लॉन्ग और पैडी, ये बेसिकली उसमें स्टीम रूप में कोयला की भट्टी में कोयला झोंकने का काम करते थे। और Yank जो है इसमें बहुत पावरफुल और जाइंट, थोड़ा शरीर इसका बड़ा है जिसकी वजह से जाइंट रूप की तरह यह दिखता है। तो यह वहीं से इसकी कहानी शुरू होती है और तीनों मिल के आपस में बात करते रहते हैं। तो ये लोग देखते हैं कि वहाँ का जो माहौल है और कोयला झोंकते झोंकते इनके चेहरे पूरे कालक लग गई है, पूरी बॉडी में ब्लैक कलर के हो गए हैं। तो उसी में पैडी क्या कहता है कि यह जो शिप है, यह जो शिप है, यह शिप उतना अच्छा शिप नहीं है। इसके पहले जो वह काम करता था क्लिपर शिप पे, वहाँ पे आज़ादी थी, और जबकि इस शिप पे हम लोग जो काम कर रहे हैं उतनी आज़ादी नहीं है। अब इसी की तरह इसमें लॉन्ग की भी एक स्पीच आती है, जो मैंने बताया, लॉन्ग स्पीच देता है, बहुत बड़ी स्पीच, मार्क्सिस्ट की स्पीच देता है, इसे स्पीचर रहता है। वो ये भी कहता है, ये है if the ship is home, अगर यह शिप हमारा घर है तो it is the hell, या कैसा नर्क है। यानी उस समय की सिचुएशन को Eugene O'Neill ने बता रहे हैं कैसे इंजन रूम में वर्कर के साथ ट्रीट किया जाता था, कैसे था, ठीक। तो इस सब चीज़ों को देखने के लिए ये सब देखते हैं। इसके बाद Yank इन सब चीज़ों को वहाँ पे लोग अपना दारू वारू पीते हैं। Yank भी बॉडी से हैवी रहता है तो इसको लोग डरते हैं और एक कहीं ना कहीं एक लीडर का रूप, लीडर लोग मानते हैं और Yank का कहना भी मानते हैं इसके विशालकाय शरीर की वजह से। तो अब यहाँ पे एंट्री होती है माइल्ड्रेड की। माइल्ड्रेड का नेचर जो है थोड़ा सा सोशल बिहेवियर है, यह एक सोशल के लिए, गरीबों के लिए काम करना चाहती है और यह सोशोलॉजी की स्टडी भी करती है, यह सोशोलॉजी की स्टडी करती है। तो वह अपने आंटी से कहती है कि हम लोग कहीं न क्यों न इंजन रूम में जाएं और वहाँ पे काम करने वाले वर्करों को वह देखने की अपनी इच्छा व्यक्त करती है, जो माइल्ड्रेड रहती है। लेकिन उसकी आंटी उसे कहीं ना कहीं इनडायरेक्ट वे में मना कर देती है। जब उसकी आंट, आंट और उसने अपने शिप के डेक पे चली आती है तो वहाँ पे एक करेक्टर आता है सेकेंड इंजीनियर। तो इंजीनियर को उसने बताता है कि मुझे इंजन रूम में जाना है वर्करों को देखने, क्योंकि मैं देखना चाहती हूँ कि वर्कर वहाँ पे कैसे काम करते हैं, किस तरह से दिखते हैं, क्योंकि बेसिकली जो माइल्ड्रेड रहती है एरिस्टोक्रेटिक क्लास से बिलोंग करती है और वो बहुत पैसे वाली रहती है और यह देखना चाह रही है कि वहाँ पे गरीब कैसे काम कर रहे हैं। अब जब माइल्ड्रेड इंजन रूम में जाती है, सेकेंड इंजीनियर तो पहले तो मना करता है, जब यह वहाँ यह माइल्ड्रेड झूठ बोल देती है कि उसे आंटी की परमिशन मिल गई है, तो कहीं ना कहीं इंजीनियर भी मजबूर हो जाता है और उसे लेके इंजन रूम में चला जाता है। जब इंजन रूम में जाता है तो माइल्ड्रेड प्योर वाइट कलर की ड्रेस पहनी रही रहती है, तो सेकेंड इंजीनियर उसको वार्न करता है कि आप इसको वाइट ड्रेस को रिमूव कर दीजिए या चेंज कर लीजिए, otherwise dress will be ruined, या तो वो गंदी हो जाएगी, क्योंकि वहाँ पे बहुत गंदे धूल धक्कर उड़ते हैं और गंदे लोग रहते हैं। कहीं ना कहीं यहाँ पे एक चीज़ ये भी Eugene O'Neill दिखाते हैं कि कैसे वहाँ के वर्करों को लोग अरिस्टोक्रेटिक क्लास के लोग वहाँ उस समय ट्रीट किया करते थे, यानी गंदे सबसे। तो जब इंजन रूम में माइल्ड्रेड जाती है तो वहाँ पे देखती है कैसे लोग काम कर रहे हैं। जब वहाँ पे वह योंग को देखती है तो इतना डर के जाती है, उसके विशालकाय शरीर को, चेहरे पे काली लगी हुई थी, तो कहीं ना कहीं इतना अंदर से फैट फैटन होकर डर जाती है और वहीं पे बेहोश हो जाती है। और जब बेहोश हो जाती है तो वहाँ पे उसको कहीं ना कहीं चले जाते हैं और वहाँ के जो को वर्कर रहते हैं Yank को कहते हैं कि तुम्हें कहीं ना कहीं माइल्ड्रेड से प्यार हो गया और उसको मजाक उड़ाते हैं। इस चीज़ का Yank जो है काफ़ी बुरा मान जाता है और वह कहीं ना कहीं इस चीज़ से बदला लेने के लिए यहाँ से वह सोचता है कि यहाँ से कैसे वह निकलेगा। यहाँ पे एक चीज़ आपको मेंशन करना चाहूँगा कि यहाँ पे जो माइल्ड्रेड रहती है, माइल्ड्रेड उसके लिए एक वर्ड यूज करती है, इतना मतलब कि उसके लिए इतना एक फेल्दी बीस्ट, उसको फेल्दी बीस्ट कहती है कि यह Yank as a filthy beast, यही उसको बोलती है। और इसी पे यहाँ पे Yank को सब क्या करने लगते हैं, Hairy Ape, यहाँ पे उसको सब लोग इसके बाद कहने लगते हैं। इसके बाद ये शिप अपने डेस्टिनेशन पे पहुँच जाती है, सब लोग उतर जाते हैं। लॉन्ग और Yank जो रहते हैं, लॉन्ग और Yank जो इसमें रहते हैं, लॉन्ग Yank को लेके फिफ्थ एवेन्यू स्ट्रीट न्यूयॉर्क जाता है। कहाँ जाता है? फिफ्थ एवेन्यू स्ट्रीट में ये लेके वहाँ पे जाता है। और जब वो Yank वहाँ जाता है और वहाँ पे देखता है कि बहुत महंगी महंगी चीज़ें मिल रही हैं, तो इन सब चीज़ों को देख के फ्रस्ट्रेट हो जाता है कि यहाँ पे कैसे हो रहा है। फिर वहीं पे एक जैसे ही रास्ते चलते हैं, एक जेंटलमैन से उसकी भिड़ंत हो जाती है, जिसकी वजह से जेंटलमैन का बस छूट जाता है। तो जब वो जेंटलमैन, ये वही जेंटलमैन है जो यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ, जो बस मिस हो जाता है। केवल बस मिस होने के कारण वह पुलिस को बुला लेता है और पुलिस को आने के बाद Yank को जेल भेज दिया जाता है, जिसे ब्लैकवेल जेल में, उसे आइसलैंड के एक जेल रहती है ब्लैकवेल जेल में भेज दिया जाता है। एक महीने के प्रिजनशिप यानी तीस दिनों के लिए प्रिजनशिप में उसे काटने के लिए जेल में भेज दिया जाता है।
इसी जेल में Yank के अंदर जो एरिस्टोक्रेटिक क्लास है उसके मन में यहाँ पे उसके बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। जब वह जेल में जाता है तो एक उसे एनिमल के केज जैसे पिंजरे के अंदर रखा जाता है और वह उस लोहे की सलाखों को, जो स्टील से बनी हुई सलाखें रहती हैं, उसको देख के वह कहीं ना कहीं चिढ़ता है और वह प्रण करता है कि जो स्टील की सलाखें हमें रोकने की कोशिश कर रही हैं या स्टील बनाने वालों को मैं कहीं ना कहीं जान से मार दूंगा। ठीक, तो वह इतना पावरफुल होता है कि वह स्टील की सलाखों को मोड़ के बाहर आना चाहता है, लेकिन यहाँ पे गार्ड ने उसे, गार्ड जो होता है रोक देते हैं। जब एक महीने की जेल के बाद वह जब बाहर आता है तो वह सीधे से सीधे वो कहाँ जाता है, इंटरनेशनल वर्कर वर्ल्ड में। इंटरनेशनल जो जहाँ का सेक्रेटरी रहता है, ये यहाँ पे रहते हैं, I W W में जाता है वो जॉब मांगने। और जब वह जॉब मांगने जाता है तो जो सेक्रेटरी रहते हैं काफ़ी प्रभावित रहते हैं, क्योंकि शिप पे काम किए हुए आदमी रहते हैं। और अगर तुम वह बोलते हैं कि मैं चाहता खुद हूँ कि आप I W W को ज्वाइन करें, यानी इंटरनेशनल वर्कर को आप ज्वाइन करें। जब वह ज्वाइन करता है तो वहाँ पर उसका ओरिजिनल नेम, लीगल नेम जो है रॉबर्ट स्मिथ, यहीं पहली बार आता है उसकी I card पे। मेंबर का जो कार्ड बनता है उस इन संस्था में जुड़ने के लिए, उस पर उसका नाम लिखा जाता है रॉबर्ट स्मिथ। रॉबर्ट स्मिथ वहीं पे इसका नाम लिखा जाता है, ये ध्यान दीजिएगा। अब उसके बाद जब ज्वाइन हो जाता है तो वो सेक्रेटरी से कहता है कि आप मुझे कुछ ऐसी चीज़ें हमें प्रोवाइड कराइए जिससे कि मैं सारे स्टील फैक्ट्रीज़ को डिस्ट्रॉयर कर दूं। मुझे कुछ ऐसा दीजिए कि destroy, he wishes to destroy all cages, factories, steel man, building, jails, मतलब सब कुछ, मतलब पागलों की तरह बिहेव करने लगता है उनसे। और इस बिहेवियर को देख के प्रेसिडेंट क्या करते हैं, उसे I W W के बाहर फेंकवा देते हैं और वहाँ पे वह पुलिस को बुला लेते हैं। पुलिस वहाँ पे आती है और उसे देखती है और उसे कहती है यहाँ से आप चले जाइए, नहीं तो मैं आपको अरेस्ट कर लूँगी। यानी Yank को कह रही है कि आप यहाँ से चले जाइए, अदरवाइज़ हम आपको अरेस्ट कर लेंगे। तो इस सीन में Yank को देखते हैं कि ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं दुनिया में उसे नहीं पसंद आती, वहाँ पे वो अपने नाकाम हो जाता है। उसके बाद वो सीधे जू जाता है। जू में जब जाता है तो एक पिंजरे के अंदर गोरिल्ला को देखता है, एक Hairy Ape को देखता है, यानी उस समय जो Hairy Ape ही कहेंगे, मंकी टाइप के शरीर जो होते हैं, उसी को ही देखता है। और उसे देख के वह उसे अपना भाई मना लेता है, समझता है, एज्यूम करता है, बना नहीं लेता है, समझता है कि वह मेरा भाई है, उसकी कहानी और मेरी कहानी एक ही जैसी है, जैसे वो सलाखों के पीछे, कभी मैं भी सलाखों के पीछे हुआ करता था। और गोरिल्ला इतना पावरफुल होता है जैसे Yank भी पावरफुल था। तो जब वो वहाँ जाता है तो गोरिल्ला को अपना भाई समझता है और वहाँ वो उसको अंदर जाके गेट को खोल देता है, उसको गले से लगा लेता है, अपनी फीलिंग शेयर कि ये मेरा दोस्त है, उससे हाथ मिलाता है। लेकिन गोरिल्ला ने उसे अपने बाहों में भर के इतने ज़ोर से रब किया और उसे केज के अंदर फेंक दिया। और इतना रब कि उसकी रीढ़ की हड्डी टूट जाती है और केज के अंदर ही वह इस एक्ट में यानी आठवें सीन में उसकी मौत हो जाती है। तो यहीं पे ये पूरी कहानी ख़त्म हो जाती है कि कैसे गोरिल्ला ने उसको, जिसको वो अपना समझा, गोरिल्ला एक अब वो केज से बाहर आ जाता है, उसको केज में डाल के उसको रब करके फेंक के मार डालता है। यह पूरी हैरी एप की एक कहानी रहती है कि कैसे एरिस्टोक्रेटिक क्लास और वर्किंग क्लास के बीच में क्लैश होता है। तो एक कहीं ना कहीं जब है Yank मर जाता है तो कहीं ना कहीं ये ट्रेजिडी भी एक प्ले की हो जाती है कि ट्रेजिडी एंडिंग की जो हमारा प्रोटोगोनिस्ट रहता है वो मारा जाता है। तो प्ले के एंड यहीं पे हो जाता है कि उसी के मौत के साथ ही। और दोस्तों बताइएगा ये आपको कैसा लगा, और ऐसी ही अगर कहानी की स्टोरी आप चाहते हैं लिटरेरी वर्क की तो हमें ज़रूर लिखिए। ओके, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।